गुड मॉर्निंग बच्चों, हमारा फिजिक्स का इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो में हम उस चैप्टर को रिवाइज कर लेते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी में जो सबसे पहला टॉपिक आता है बच्चों जो हमारे काम का है वो है इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट को किस साइन से दिखाते हैं बच्चों? हम आई से दिखाते हैं। इलेक्ट्रिक करंट होता क्या है? इलेक्ट्रिक करंट होता है rate of flow of charge, rate of flow of charge, यानी कि इसका मतलब है कि एक सेकंड में कितना चार्ज फ्लो हुआ। रेट का मतलब क्या हो जाता है बच्चों? एक सेकंड में। तो एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो हुआ किसी भी वायर में से, किसी भी कंडक्टर में से, उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट। फॉर एग्जाम्पल, एक सेकंड में अगर फाइव कूलोम चार्ज फ्लो हो गया, एक सेकंड में अगर फाइव कूलोम चार्ज फ्लो हो गया, अच्छा चार्ज की यूनिट होती है कूलोम, ठीक है ना, तो एक सेकंड में अगर फाइव कूलोम चार्ज फ्लो हुआ तो करंट हो गया फाइव। एक सेकंड में अगर टेन कूलोम चार्ज फ्लो हुआ तो करंट हो गया टेन। एक सेकंड में हंड्रेड कूलोम चार्ज फ्लो हुआ तो करंट हो गया हंड्रेड। समझ में आई बात? तो rate of flow of charge is current. Current की ऐसा यूनिट क्या होती है बच्चों? करंट की ऐसा यूनिट होती है एम्पियर, इसे हम दिखाते हैं कैपिटल ए से। और करंट का फॉर्मूला क्या हो जाता है? Charge upon time. Current का फॉर्मूला हो जाता है कैपिटल क्यू या स्मॉल क्यू, किसी से भी दिखा सकते हो। चार्ज को कैपिटल क्यू से दिखाते हैं या स्मॉल क्यू से दिखाते हैं, अपॉन टाइम, ठीक है, कैपिटल क्यू या स्मॉल क्यू अपॉन टाइम, ठीक है। चार्ज आएगा कुलोम में और टाइम आएगा सेकंड में और करंट आएगा एम्पियर में। अच्छा, अब यहाँ से वन एम्पियर की डेफिनेशन पूछी जाती है कि डिफाइन वन एम्पियर। तो हम क्या करेंगे बच्चों, जब चार्ज भी वन कुलोम्ब हो जाए और टाइम भी वन सेकंड हो जाए तो करंट कितना हो जाएगा? वन एम्पियर। तो इसी को हम ऐसे डिफाइन करते हैं, वन एम्पियर की डेफिनेशन लिखने जा रहे हैं बच्चों अपन कि when one coulomb charge flows for one second then current is one ampere, then current is one ampere. समझ में आई बात, ठीक है ना। इसमें इलेक्ट्रिक करंट में इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। क्या क्या चीज़ें याद रखनी है इसके डेफिनेशन, ऐसा यूनिट, एम्पियर, फॉर्मूला, फॉर्मूले पे क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन में ज़्यादा से ज़्यादा क्या घुमाएंगे कि टाइम वो सेकंड में देने की बजाय मिनट या आवर में दे देंगे, तो उसे पहले सेकंड में कन्वर्ट करना फिर निकालना, ठीक है। और वन एम्पियर की डेफिनेशन क्लियर। आगे बढ़ते हैं।
सेकंड टॉपिक आता है बच्चों हमारा potential difference, electric potential difference. इसी का दूसरा नाम क्या होता है? वोल्टेज। इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों? वोल्टेज भी बोलते हैं। इसे कैसे दिखाते हैं? कैपिटल वी से, ठीक है ना, वोल्टेज। अब ये क्या होता है? पहली बार पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल का डिफरेंस किन्हीं भी दो पॉइंट के बीच में होता है ये, जैसे ए और बी, इन दो पॉइंट के बीच में होगा। तो वो क्या है कि वी ए बी, ए और बी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो क्या होगा बच्चों कि एक कुलोम चार्ज को, वन कुलोम चार्ज को बी से ए में ले जा, बी से ए तक ले जाने में जो एनर्जी या वर्क डन दी। भाई यहाँ पे सपोज एक कुलोम का चार्ज रखा हुआ है, ठीक है, अब इसको मैं बी से ए तक ले जाऊंगा तो मुझे जितना वर्क करना पड़ेगा एक कुलोम चार्ज को, वो कहलाता है potential difference. Basically potential difference energy का ही डिफरेंस है इन दो पॉइंट के बीच में एक कुलोम चार्ज के लिए। भाई एक कुलोम चार्ज की यहाँ कितनी एनर्जी रहेगी और यहाँ कितनी रहेगी, उसका डिफरेंस। तो एक कुलोम चार्ज को यहाँ से यहाँ ले जाने में कितनी उसे एनर्जी देनी पड़ी, वो होता है पोटेंशियल डिफरेंस। इस पर एक अलग से वीडियो है, पूरा कंसेप्ट समझाया है, कंसेप्ट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है ना। तो यहाँ से फॉर्मूला निकल के आता है कि भाई एक कुलोम चार्ज को ले जाने में जो वर्क डन हुआ वो कहलाता है वी। तो अगर मुझे क्यू कुलोम चार्ज को ले जाना है तो वर्क डन कितना होगा, एक में हो रहा है वी, तो क्यू में कितना होगा सर, क्यू इंटू we, यानी कि वर्क डन हो जाएगा क्यू इंटू we. तो यहाँ से पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला आ जाएगा डब्ल्यू बाय क्यू। ये वर्क डन भी हो सकता है या एनर्जी भी हो सकती है, कुछ भी वर्क डन भी दिया जा सकता है, एनर्जी भी दी जा सकती है। तो फॉर्मूला क्या हो गया बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस का, डब्ल्यू बाय क्यू। समझ में आई बात, क्या फॉर्मूला हो गया, W by Q. For example वो बोलता है कि किसी भी सर्किट में, किसी भी सर्किट में ए पॉइंट से बी पॉइंट तक ले जाने में हमें फाइव जूल वर्क करना पड़ रहा है और हम ले जा रहे हैं फाइव कूलोम चार्ज को, तो बताओ कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। तो वर्क कितना है बच्चों, फाइव, चार्ज कितना है फाइव, तो फिर ये हो गया वन वोल्ट, यानी कि इन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा वन वोल्ट। क्लियर है बात? किसी भी चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने में हमें वर्क करना पड़ता है, उसे एनर्जी देनी पड़ती है। तो सर सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस कौन देता है? सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस देती है सेल या बैटरी। कौन देता है? सेल या बैटरी। ठीक है, देखो इस चीज़ को, V is equal to W by Q। अब सपोज करो ये एक सर्किट है, अब चार्ज हर जगह है बच्चों, इस कंडक्टर में चार्ज तो पहले से ही रखे हुए हैं बहुत सारे, लेकिन वो ए-, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा रहे, उनके पास एनर्जी ही नहीं है, उन्हें एनर्जी हमें देनी पड़ेगी। तो सर हमने क्या करा, इन दो पॉइंट के बीच में एक बैटरी लगा दी। एक बैटरी लगाई तो बैटरी ने क्या किया बच्चों कि जो भी चार्ज यहाँ से यहाँ जाएगा उसको एनर्जी दे दी। इन दो पॉइंट ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस दे दिया। पोटेंशियल डिफरेंस से क्या हुआ कि भाई यहाँ से यहाँ आने में उन्हें कुछ ना कुछ एनर्जी लेनी पड़ेगी। अब जैसे एनर्जी ली, यहाँ उनके पास एनर्जी आ गई, एनर्जी आ गई तो फिर वो सर्किट में घूम जाएंगे। यानी कि सर्किट में करंट को फ्लो कराने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस का होना ज़रूरी है। और पोटेंशियल डिफरेंस कौन मेंटेन करके रखता है सर्किट में बच्चों? देखो पोटेंशियल डिफरेंस रेजिस्टर के अक्रॉस भी आता है, लेकिन वो तब आएगा जब करंट फ्लो होगा, और वो चेंज भी होगा करंट के हिसाब से, पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होगा, लेकिन मेंटेन कि भाई इतना ही रहेगा, वो कौन करके रखता है? सेल या बैटरी। जैसे सेल हो गई कि भाई पाँच वोल्ट की सेल है तो पाँच वोल्ट की ही रहेगी, पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके चलती है सेल। अच्छा, पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट क्या हो जाती है बच्चों? इसकी यूनिट हो जाती है वोल्ट। और यहीं से वन वोल्ट की भी डेफिनेशन निकल के आती है कि जब वर्क डन हो जाए वन जूल किसको, एक कूलम्ब चार्ज को ले जाने में, तो इसको डिफाइन कैसे करेंगे? When one joule of work is done in moving one coulomb of charge from one point to another, from one point to another, then potential difference is one volt. वही सेम चीज़ कि भाई फॉर्मूले में इसको भी वन कर दो, इसको भी वन कर दो, तो when one joule of work is done in moving one coulomb of charge from one point to another, then potential difference is one volt. समझ में आई बात? ठीक है, तो ये हुई पोटेंशियल डिफरेंस की कहानी। थर्ड चीज़ क्या पढ़ी थी बच्चों अपन ने? थर्ड चीज़ हमने पढ़ी थी ओम्स लॉ।
ओम्स लॉ से पहले बच्चों हमने पढ़े थे इलेक्ट्रिक सिंबल्स। इलेक्ट्रिक सिंबल्स में लगभग सारे सिंबल हम जानते हैं बच्चों, एक दो को छोड़ के, और वो एक दो ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इलेक्ट्रिक सिंबल में ये हो गया बच्चों बैटरी का, सेल का, ऐसे ही एक से ज़्यादा सेल लगा दोगे तो वो हो गई बैटरी। ये हो गया अपना बल्ब, ये हो गया ओपन स्विच या की, ये हो गया क्लोज्ड स्विच या की, ये हो गया रेजिस्टर, ये हो गया एमीटर, ये हो गया वोल्ट मीटर। ये दो वायर जब एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं तो ये हो गया वायर जॉइंट। और दो वायर जब एक दूसरे को बिना ज्वाइन किए क्रॉस कर रहे हैं तो ऐसे दिखाएंगे, ऐसे वायर क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग। और एक था वेरिएबल रेजिस्टर, वेरिएबल रेजिस्टर या रियोस्टैट, उसे कैसे दिखाते हैं, ये और इसके ऊपर ऐसे एरो। ये क्या है, वेरिएबल रेजिस्टर या रियोस्टेट। इसी को हम एक और तरीके से भी दिखा सकते हैं, वो क्या है, इस तरीके से एरो। ये दोनों क्या है, वेरिएबल रेजिस्टर या रियोस्टेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है बार बार, ठीक है ना। वेरिएबल रेजिस्टर मतलब इसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, या रियोस्टेट, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है बच्चों, मैं तुम्हें बता सकता हूँ। इसका एग्जाम्पल हमारे फ़ैन का रेगुलेटर होता है, उसमें जैसे ही तुम रेगुलेटर को घुमा रहे हो उसका रेजिस्टेंस चेंज होता जाता है, ठीक है ना। तो ये हो गया वेरिएबल रेजिस्टर या रियोस्टेट। तो ये इलेक्ट्रिकल सिंबल्स थे जो हमने देखे थे, ठीक है ना। इसके बाद हमने देखा ओम्स लॉ। ओम बाबा ने आके क्या बताया बच्चों हमें, ओम बाबा ने ऐसा बोला, ओम्स लॉ। ओम बाबा ने ऐसा बोला बच्चों कि भाई अगर किसी भी रेजिस्टर के अक्रॉस तुम बात कर रहे हो, किसी भी कंडक्टर के अक्रॉस बात कर रहे हो, तो उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा, उसके अक्रॉस, उसके इन दो पॉइंट्स के बीच में, इधर और इधर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके अंदर जो करंट जा रहा है उसके। यानी कि किसी भी डिवाइस के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा करंट के। और जब हमने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटा के इक्वल लगाया तो एक कांस्टेंट आएगा और उस कांस्टेंट को बोला गया रेजिस्टेंस। क्या बोला गया बच्चों? रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस हर वायर की प्रॉपर्टी होती है, किसी ना किसी वायर का, दुनिया के हर वायर का, इस वायर का भी रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। तो उस कांस्टेंट को बोला गया रेजिस्टेंस। ये था ओम्स लॉ। और हमें पता है कि भाई V is directly proportional to I, तो अगर V zero हुआ, ये V versus I graph बनाए तो V zero तो I zero, फिर V बढ़ाएंगे तो I भी बढ़ेगा, तो कैसा ग्राफ आएगा? Straight line. V versus I कैसा ग्राफ आएगा बच्चों?
straight line. समझ में आई बात? ठीक है, अब इस पे न्यूमेरिकल्स बनते हैं बच्चों अच्छे अच्छे। देखो एक तो ओम्स लॉ पे सिंपल क्वेश्चन बनता है कि भाई ये रजिस्टर दे दिया, ये बैटरी दे दी, 5 वोल्ट 10 ओम, ठीक है। तो अब V is equal to 5 volt, ये जो 5 वोल्ट है यही ये का यही पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस भी आ जाएगा, और R हमें दे रखा है 10 ओम, पूछेगा करंट कितना होगा, तो V is equal to I R निकाल के V is equal to 5 I into 10, तो I आ जाएगा 5 बाई टेन यानी कि वन बाई टू। एक तो इस तरीके के न्यूमेरिकल बनते हैं, एक बनता है बच्चों ग्राफ वाला सवाल। ग्राफ वाला सवाल कैसा बनता है वो देखो। देखो हमें दे देगा कि भाई V versus I graph for two resistor R one और R two, V versus I graph for two resistor ऐसे दे रखा है। फिर पूछेगा कि आर वन और are to में से बड़ा कौन है, ऐसे चार ऑप्शन दे देगा कि भाई R one is greater than R two, option B R two is greater than R one, option C R one is equal to R two, option D can't say, हमें नहीं पता भैया। कैसे निकालेंगे? बहुत सिंपल सा तरीका है बच्चों, जो ग्राफ, जो लाइन V के पास हो, जो लाइन V के पास है उसका ही रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। जो लाइन V के पास है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा, यानी कि किसका रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगा, R2 का। तो R2 is greater than R1। समझ में आई बात? जो लाइन V के पास है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। ऐसे ही एक और देखो, कभी-कभी वो तुम्हें घुमाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर I दे देंगे, नीचे V दे देंगे, फिर उन्होंने बोल दिया कि भाई ये R1 ये R2, अब बताओ कौन बड़ा है, R1 के R2। जो लाइन V के पास है उसका रेजिस्टेंस बड़ा होगा, तो कौन सी लाइन है V के पास, R1, तो हम बोलेंगे R1 is greater than R2। अगर R3 हो जाता तो फिर देखो V के पास R2 है, R3 के मुकाबले R3 सबसे ज़्यादा दूर है, तो R2 is greater than R3। समझ में आई बात? तो एक ही ग्राफ वाला क्वेश्चन बनता है ओम्स लॉ में से। हो गया क्लियर? चलो ओम्स लॉ का एक न्यूमेरिकल एक और बनता है बच्चों ऐसा कि भाई एक रेजिस्टर था, जब उसके अक्रॉस 5 वोल्ट की बैटरी दी तो 1 एम्पियर का करंट आया। फिर उसके अक्रॉस, उसी रेजिस्टर के अक्रॉस जब 10 वोल्ट की बैटरी लगाएंगे तो कितना करंट आएगा। तो यहाँ से क्या करेंगे बच्चों, देखो V given है, I given है, तो R निकाल लो, V given है, I given है, R निकाल लो और फिर उस R की वैल्यू यहाँ रख दो। तो V given है, R given है, I आ जाएगा। ये न्यूमेरिकल मैंने ओम्स लॉ वाली वीडियो में करवा रखा है, इसके अलावा कोई तीसरा क्वेश्चन बनेगा नहीं ओम्स लॉ में से। समझ में आई बात? चलो नेक्स्ट टॉपिक आता है बच्चों, रेजिस्टेंस ऑफ अ कंडक्टर। किन किन चीज़ों पे किसी भी कंडक्टर, कंडक्टर मतलब वायर बेसिकली, डिपेंड करता है रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस का क्या फॉर्मूला आया था बच्चों? अच्छा, यहाँ से हम फॉर्मूले भी लिखते जाते हैं। देखो आई का क्या फॉर्मूला आया, Q by T, V का क्या आया, W by Q। यहाँ की इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी, rheostat. Ohm's law, V is equal to I R, और ग्राफ कैसा बनेगा, V versus I का स्ट्रेट लाइन, जिसका स्लोप क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा। V versus I graph का स्लोप रेजिस्टेंस होता है बच्चों। सर स्लोप क्या होता है उसे हम देखेंगे, हालांकि तुमने नाइन्थ में पढ़ा है लेकिन हम देखेंगे उस चीज़ को भी। अभी के लिए ये याद रखो कि स्लोप V versus I का स्लोप क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, अब resistance of a conductor, resistance of a conductor का फॉर्मूला क्या हो जाता है बच्चों, R is equal to rho L by A, R is equal to rho L by A. ठीक है, R is equal to rho L by A. किसी भी, किसी भी वायर का, दुनिया के किसी भी वायर का रेजिस्टेंस जो होगा, जैसे वायर कैसा होता है सिलेंड्रिकल, उसका रेजिस्टेंस इस फॉर्मूले का होगा। इसमें रो क्या है, इसमें रो है रेजिस्टिविटी। क्या है बच्चों, रेजिस्टिविटी। इसी का ही दूसरा नाम होता है स्पेसिफिक, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। हालांकि इसे जनरली रेजिस्टिविटी ही बोला जाता है, बस जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि इसका दूसरा नाम स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टिविटी एक कांस्टेंट होता है बच्चों, और ये डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है मटेरियल ऑफ वायर पे, कि अपना जो वायर है वो कौन से मटेरियल का बना हुआ है, आयरन का बना हुआ है कि कॉपर का बना हुआ है, काय का बना हुआ है। जितना अच्छा कंडक्टर होगा उतनी कम रेजिस्टिविटी होगी। जैसे कॉपर बहुत अच्छा है तो उसकी रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है, सिल्वर उससे भी अच्छा है तो उसकी रेजिस्टिविटी और कम। जितना ख़राब कंडक्टर जैसे प्लास्टिक, उसकी रेजिस्टिविटी उतनी ज़्यादा होती है। जितना ख़राब कंडक्टर उसकी रेजिस्टिविटी उतनी ज़्यादा होती है। तो ये बात हुई रेजिस्टिविटी।
रेजिस्टिविटी मटेरियल के साथ साथ एक और चीज़ पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे। तो ये जो रेजिस्टिविटी होता है बच्चों, ये डिपेंड करता है काय काय पे, मटेरियल पे और टेम्परेचर पे। रेजिस्टिविटी की एसआई यूनिट हो जाती है बच्चों ohm metre, ohm metre, ohm resistance की यूनिट और ओम मीटर रेजिस्टिविटी की। ये भी बहुत बार पूछा जाता है एक नंबर में कि रेजिस्टिविटी की एसआई यूनिट बताओ, तो क्या हो जाती है, ओम मीटर, ठीक है ना। उसे कैसे निकाला गया है ये भी मैंने रेजिस्टिविटी वाली वीडियो में बता रखा है। अभी के लिए हम रिवाइज कर रहे हैं तो बस ये ध्यान रखो कि रेजिस्टिविटी की एसआई यूनिट क्या हो जाती है, ओम मीटर। अच्छा सर, एल क्या है? एल है वायर की लेंथ, यानी कि जितना लंबा वायर होगा उतनी ज़्यादा लेंथ और उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस। और ए क्या है? वायर का क्रॉस सेक्शन एरिया। ए है वायर का क्रॉस सेक्शन एरिया, कि अपना वायर कितना मोटा है या कितना पतला है। अब ऐसे याद रखो कि जितना मोटा वायर होगा ना उतनी आसानी से इलेक्ट्रॉन फ्लो हो पाएँगे, तो उतना कम रेजिस्टेंस। जितना ज़्यादा क्रॉस सेक्शन एरिया होता है उतना कम रेजिस्टेंस होता है। तो इसका मतलब हमें ये बात समझ में आई कि रेजिस्टेंस डिपेंड करता है मटेरियल ऑफ द वायर पे कि कौन से मटेरियल का बना है, टेम्परेचर पे, लेंथ ऑफ द वायर पे और cross section area of the wire पे। इन चार चीज़ों पे रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। समझ में आई बात? जबकि रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी लेंथ और एरिया पे डिपेंड नहीं करती है, रेजिस्टिविटी सिर्फ और सिर्फ मटेरियल और टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। ये डिफरेंस है, देखो रेजिस्टेंस लेंथ और एरिया पे भी डिपेंड करता है, लेकिन रेजिस्टिविटी केवल मटेरियल और टेम्परेचर पे। <coughs> समझ में आई बात? ठीक है ना। तो ये बात हुई अपनी रेजिस्टेंस ऑफ अ कंडक्टर की। तो इसका ये फॉर्मूला हमें याद रखना है बच्चों, R is equal to rho L by A, R is equal to rho L by A. Resistance is directly proportional to L and inversely proportional to area. Length double कर दोगे तो फिर रेजिस्टेंस भी डबल हो जाएगा, एरिया डबल कर दोगे तो रेजिस्टेंस हाफ हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है ना। अच्छा, एक और मेरी एडवाइस है बच्चों कि जैसे ही हम ये रिवीजन करते हैं तो मैं काम करना कि हर टॉपिक के एक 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 न्यूमेरिकल जो मैंने नोट्स में करवा रखे हैं, जो वीडियोस में मैंने करवाए हैं, उन्हें खुद से ट्राई करो, तो अपने आप कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो हमारे थ्योरी के रिवीजन के साथ साथ न्यूमेरिकल का रिवीजन भी ख़त्म हो जाएगा। समझ में आई बात? ठीक है। इसके बाद हमने देखा था बच्चों next topic combination of resistance. अब मैं इसे मिटाने वाला है बच्चों, कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस हम ऊपर ही देखेंगे। एक बार जल्दी से इसे नोट कर लो अपनी नोटबुक्स में। समरी लिख रहे हैं हम।
चलो यही करूँ क्या, यही देख लेते हैं, विजिबल है हमें। तो रेजिस्टेंस अब एक से ज़्यादा कनेक्ट करने हैं तो उसके दो तरीके होते हैं, एक तो सीरीज़ कनेक्शन और एक पैरेलल कनेक्शन। तो सीरीज़ कनेक्शन में क्या होता है बच्चों, एक के बाद एक रेजिस्टर कनेक्ट होते हैं, इसी को हम बोलते हैं सीरीज़ कनेक्शन। We current जा रहा है आई, और ये हो गया R one, R two, R three, इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, सीरीज़ कनेक्शन बोलते हैं। अच्छा, इसकी सबसे खास बात क्या होती है सीरीज़ की, पहली करंट जो होता है बच्चों, करंट वो सेम रहता है इन एवरी रेजिस्टर, हर रेजिस्टर में करंट सेम रहता है, इसमें भी आई जाएगा, इसमें भी आई, इसमें भी आई जाएगा। सेकंड, अगर इन तीनों को हटा दें, अगर इन तीनों को हटा दें और केवल एक रेजिस्टर लगाएँ जिससे कि करंट अभी भी आई ही रहे, बैटरी तो वी वोल्ट की है और करंट अभी भी आई रहे कि इन तीनों को हटा दें और एक रेजिस्टर लगा दें, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आती है, R one plus R two plus R three, तीनों को ऐड कर देंगे। ठीक है, तो ये बात इसमें ध्यान रखनी है। करंट सेम रहता है, पोटेंशियल डिफरेंस जैसे we one, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, I R one, V two के across I R two, three के अक्रॉस I R three. तो इसमें न्यूमेरिकली ऐसा बनता है बच्चों, वो ये तीन चीज़ें पूछेगा तुमसे कि करंट निकालो और इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालो। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि sir R one plus R two plus R three करके एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लिया, एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया तो ये आर, ये वी। अब करंट निकाल लो क्योंकि वी हमें पता है, आर हमें पता है, तो आई आ जाएगा ओम बाबा की मदद से, V is equal to I R. तो यहाँ से आई आ गया, आई आ गया तो we one भी आ जाएगा I R one, V two आ जाएगा I R two, V three आ जाएगा I R three. Numerical किए हमने सीरीज़ वाले पार्ट में, ठीक है। तो ये बात हुई सीरीज़ की। सीरीज़ में क्या ध्यान रखना है कि करंट सेम रहता है तीनों में, इक्विवेलेंट कितना होता है R one plus R two plus R three, और पोटेंशियल डिफरेंस सबके अक्रॉस अलग-अलग होता है, ठीक है। सेकंड इसमें कॉम्बिनेशन होता है बच्चों पैरेलल का। सेकंड कॉम्बिनेशन होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन, जब हर रजिस्टर का लेफ्ट हैंड एक ही जगह जुड़ा हो और राइट हैंड भी एक ही जगह जुड़ा हो और ये फिर बैटरी से कनेक्टेड हो। तो इसकी खास बात क्या होती है बच्चों, इसमें हर रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, V is same, parallel की बात कर रहे हैं हम ये।
V is same across each resistor. Her resistor के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है कि भाई यहाँ से जो हमने पोटेंशियल डिफरेंस दिया इसके अक्रॉस भी उतना ही, इसके अक्रॉस भी उतना ही, इसके अक्रॉस भी उतना ही, और करंट डिफरेंट डिफरेंट होता है। इसमें अगर तीनों को हटा दें और एक रेजिस्टर लगाएं जिससे कि करंट अभी भी आई ही रहे, तो आर इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या आता है बच्चों, one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. समझ में आई क्या बात? One upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ये हो गया अपना। इसमें भी सेम तरीके के सवाल बनते हैं। सबसे पहले वो तुमसे करंट पूछेगा तो क्या करोगे बच्चों, तीनों को हटाओ और उनकी जगह इक्विवेलेंट लगाओ। इक्विवेलेंट की वैल्यू यहाँ से पता चली जाएगी, वहाँ से करंट आ जाएगा। फिर क्या पूछ सकता है वो कि इसमें कितना करंट जाएगा। देखो तीनों में करंट अलग-अलग जाएगा, तो कैसे निकालोगे? इसका करंट निकालना है तो V is equal to I R one, V तो इतना ही है जो बैटरी का रहेगा और आर वन तुम्हें पता ही है, तो I कितना आ जाएगा बच्चों, V upon R one, V upon R one. ऐसे ही इसका कितना आ जाएगा, V upon are to, ऐसे ही इसका कितना आ जाएगा, V upon are three. ठीक है, अब देखो ये रिवीजन वाली वीडियो, इसमें इतना डिटेल में नहीं समझा सकता हूँ मैं, ये मैंने सीरीज पैरेलल में पूरा समझा रखा है और इसके न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस तुम्हें करनी है। मैं बस मेन मेन चीज़ें बता रहा हूँ जिन्हें हमें याद रखना है। ठीक है, चलो ये बात हो गई कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस की। कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस के बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है बच्चों अपना? नेक्स्ट टॉपिक आता है अपना heating effects of electric current. Seventh, heating effects of electric current. कि भाई करंट जब भी रेजिस्टर में से पास होगा तो वो हीट एनर्जी जनरेट करता है, और कितनी करता है बच्चों? सपोज करो ये एक रेजिस्टर है जिसमें से I current pass हो रहा है और इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है, V। तो कितनी हीट एनर्जी जनरेट करता है? चार फॉर्मूले देखे थे हमने, क्या क्या थे? V I T, I square R T, V square upon R into T और Q into V। ये होते हैं हीट एनर्जी के फॉर्मूले। हीट एनर्जी की यूनिट क्या है? एनर्जी ही है, तो यूनिट क्या आएगी? जूल आएगी। ठीक है, V क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस, I क्या है? करंट, T क्या है? टाइम, कि भाई कितनी देर तक करंट पास हुआ, और R क्या है? रेजिस्टेंस, उसका रेजिस्टेंस। तो जब भी हीट निकालने का क्वेश्चन आए तो कोई भी एक फॉर्मूला लगा देना, जो भी चीज़ें गिवन हो उसके हिसाब से। अगर I, R और T given है तो ये लगाओ, Q और V given तो ये लगाओ, V, R और T given है तो ये लगाओ।
समझ में आई बात? वी क्या है? Potential difference across the resistance. उस रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है वो है वी। तो ये बात हो गई हीट की। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है बच्चों, Joule's law of heating. Joule's law of heating, Joule's law of heating क्या होता है भाई? उसने बस ये वाला फॉर्मूला यूज़ किया कि H is equal to I square R T. तो जूल्स ने क्या बोला भैया? जूल्स ने बोला कि भाई किसी भी रेजिस्टर में जो हीट इवॉल्व हो रही है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? आई स्क्वायर के। वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? आर के। वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टी के। तो इसको उसने कंबाइन कर दिया। <coughs> Sorry, <coughs> corona. H is equal to I square R T. समझ में आई बात कि भाई जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग क्या है? जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग कुछ भी नहीं है, उसने इस वाले फॉर्मूले को यूज़ किया जूल बाबा ने। जूल बाबा ने बोला कि भाई किसी भी रेजिस्टर में जो हीट जनरेट हो रही है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के स्क्वायर के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रेजिस्टेंस के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टाइम के कि कितनी देर तक फ्लो हो रहा है, कितनी देर तक करंट फ्लो हो रहा है। तो हीट का फॉर्मूला आ गया आई स्क्वायर आर टी। कोई भी जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बोलेगा ये बात लिख देना, इसे लैंग्वेज में लिख देना कि heat is directly proportional to square of current, heat is directly proportional to resistance, heat is directly proportional to time. समझ में आई बात? ठीक है ना, यही है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। तो ये हमने देख लिया। इसके बाद लास्ट टॉपिक आता है बच्चों अपना इलेक्ट्रिक पावर। ये रेटिंग होती है हर डिवाइस की, हर डिवाइस की अपनी कुछ ना कुछ पावर होती है। इसकी यूनिट क्या होती है बच्चों? इसकी यूनिट होती है वॉट। जब हम कुछ भी बल्ब लेने जाते हैं तो हम बोलते हैं कि भाई 23 वॉट का बल्ब दे दो, या 0 वॉट का बल्ब दे दो, या 100 वॉट का बल्ब दे दो, तो वो उनकी पावर होती है। 0 वॉट का मतलब 0 नहीं होता है, हाफ होता है, 0.5, ठीक है। 0 वॉट का मतलब तो उसमें पावर ही नहीं है। 0 वॉट का मतलब होता है 0.5 वॉट, ठीक है, लेकिन उसे आम भाषा में 0 ही बोल देते हैं। अब इलेक्ट्रिक पावर क्या हो जाता है बच्चों के हर डिवाइस की अपनी एक पावर होती है, चाहे वो रजिस्टर हो कि बल्ब हो कि टीवी हो, सबकी अपनी एक पावर होती है। और वो किसके बराबर हो जाती है? वो होती है एनर्जी अपॉन टाइम। पावर होता है rate of flow of energy, energy upon time. एक सेकंड में कितनी एनर्जी फ्लो हुई, एक सेकंड में कितनी एनर्जी फ्लो हुई। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है सर? एनर्जी कौन सी एनर्जी निकाल रहा है? Heat energy. Resistor कौन सी निकालता है? Heat energy. तो सर इन सारे फॉर्मूले में टाइम का डिवाइड कर दो तो पावर आ जाएगा। देखो इसमें टाइम डिवाइड करेंगे तो टी से टी कैंसिल, we आई, इसमें आई स्क्वायर आर, इसमें वी स्क्वायर अपॉन आर।
तो ये आ गई अपनी पावर, एनर्जी अपॉन टाइम। जब भी पावर दे रखी हो, एनर्जी पूछ रहा है या हीट पूछ रहा है, तो टाइम से मल्टीप्लाई कर दो, एनर्जी आ जाएगी या हीट आ जाएगी। समझ में आई बात? ठीक है, तो पावर का फॉर्मूला हो गया V I, I square R और वी स्क्वायर अपॉन आर। ये चीज़ नोट कर लो। इसके बाद लास्ट टॉपिक आता है बच्चों, commercial unit of energy. Commercial unit of energy, और वो क्या हो जाती है बच्चों? वो होती है किलो वाट आवर। क्या हो जाती है बच्चों वो? Kilo watt hour. Commercial unit of energy क्या हो जाती है? Kilo watt hour. कैसे आया कि energy is equal to power into time. Power को हमने रखा किलो वाट में और टाइम को रखा आर में, तो एनर्जी काय में आ जाएगी? Kilo watt hour. हमारे घरों में जो एनर्जी की यूनिट होती है वो किलो वाट आवर होती है। और ये कन्वर्जन हमें पता होना चाहिए कि वन किलो वाट आवर में कितने जूल होते हैं, वो होते हैं थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल। इसका डेरिवेशन लास्ट ही वाली वीडियो में किया है हमने, ठीक है। कितने जूल हो जाते हैं? One kilo watt hour is equal to three point six into ten की पावर सिक्स जूल। तो सारे टॉपिक हमने कवर कर लिए, जो मेन मेन बातें थी वो मैंने बता दी, माइंड में आ गई होगी अच्छे से, ठीक है। चलो बाय।